हेलो गुड मॉर्निंग गाइस चलो अ, अभी जो है CAPSULE COURSE की दूसरी लेक्चर अपन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे इस लेक्चर का, तो सबसे पहले अपन बात करेंगे कि जो जो पार्ट जहाँ से छूटी हुई है उसी को कंटिन्यू करेंगे और वहाँ पे हेडलाइन जितने भी हेडलाइंस है उस सारे को सारे को लेकर चलेंगे। तो हेडलाइंस में यहाँ पे अपन देख रहे थे कि सेक्सुअल REPRODUCTION के कंडीशन में, और सेक्सुअल REPRODUCTION में क्या देखे थे कि इसमें सेक्सुअल REPRODUCTION की तीन इवेंट्स होती है। कितने इवेंट्स है? सेक्सुअल REPRODUCTION की थ्री इवेंट्स है, वो तीनों के तीनों इवेंट्स के बारे में अपने लोग देख रहे थे। यहाँ पे चलो तो सबसे पहले बात करेंगे किसका, प्री फर्टिलाइजेशन, फिर फर्टिलाइजेशन और उसके बाद जो है पोस्ट फर्टिलाइजेशन की बात करेंगे। तो तीनों का तीनों प्री फर्टिलाइजेशन के कंडीशन में दो इवेंट्स है, गैमेटोजेनेसिस और गैमीट का ट्रांसफर। दो चीज़ें, गैमीट की फॉर्मेशन और गैमीट की transfer, it is responsible in the pre fertilization events. Pre fertilization events के अंदर दो कैटेगरी में है, मतलब कि गैमीट का बनना और गैमीट का ट्रांसफर होना। तो इसमें पहले तो गैमेटोजेनेसिस को देखेंगे। पहला चीज़ है कि गैमीट बनने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं बेटा, गैमीटोजेनेसिस। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे कि गैमेटोजेनेसिस के कंडीशन में क्या-क्या बात कर सकते हैं कि गैमीटोजेनेसिस में दो चीज़ें की बात करेंगे। एक तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे कि ये गैमीट की फॉर्मेशन जो होती है आ, कैसा होता है, मतलब कि आइसोगेमस हो सकता है, एनाइसोगेमस हो सकता है, मतलब कि गैमीट जो है मेल और फीमेल दोनों के कंडीशन में है। तो मेल कैसा हो सकता है, मेल का गैमीट और फीमेल का गैमीट हो सकता है कि दोनों के गैमीट सिमिलर हो, या हो सकता है कि दोनों के गैमीट कैसा हो, डिफरेंट हो। जैसे एज पर एग्जाम्पल आपको क्लेडोफोरा का एग्जाम्पल दिख रहा है, इट्स ए ग्रीन एल्गी, इसका दोनों का दोनों आइसोगेमस है, एकदम सिमिलर टाइप का गैमीट्स है। लेकिन जैसे फिकस की बात करेंगे, it is also algae, but यहाँ पे फीमेल गैमीट क्या है, बहुत बड़ा है, और मेल गैमीट क्या है, बहुत ही छोटा सा है। अपन ह्यूमन बीइंग की बात करते हैं, हेटेरोगैमेटिक की बात करते हैं, तो एक बहुत बड़ा और स्पर्म क्या है, बहुत ही छोटा है। तो जैसे है तो मेल और फीमेल गैमीट की बात करें, यहाँ पे गैमीट जो होते हैं दोनों के दोनों, उसमें गैमीट में क्रोमोसोम की नंबर कितनी होती है, आधी होती है, इसलिए क्या, क्या बोलते हैं इसको, हैप्लॉइड इन नेचर होता है। अब चलो आगे चलते हैं। जैसे ही अपन आगे आएँगे तो यहाँ पे दिखेगा आपको एक आ, मतलब कि इसमें उसी का जो पोर्शन है गैमेटोजेनेसिस, मतलब गैमीट के फॉर्मेशन का, उसको कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे बात करें तो गैमेटोजेनेसिस को कंटिन्यू करने वाले हैं और इसमें देखेंगे क्या कि गैमीट में हेटेरोगैमेटिक और आइसोगैमेटिक के कंडीशन में मतलब कि दो सिमिलर टाइप की गैमीट की बात करेंगे और होमो हेटेरोगैमेटिक के कंडीशन में दो डिफरेंट टाइप के गैमीट की बात करेंगे और आइसोगैमेटिक के कंडीशन में दो सिमिलर टाइप के गैमीट, एनाइसो और आइसो की बात करते हैं तो एक डिफरेंट टाइप की गैमीट होगी एनाइसो में। एन मतलब क्या होता है, डिफरेंट, आइसो मीन्स क्या होता है, सिमिलर, तो सिमिलर टाइप के गैमीट। तो थोड़ा सा मैं हेडलाइन करता हूँ, मतलब कि हाईलाइट कर देता हूँ उस पॉइंट को।
देखिए यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे तो दोनों के दोनों चीज़ें अपन यहाँ पे देखने वाले हैं। मतलब कि यहाँ पे होमोगैमिट मतलब कि आइसो सिमिलर टाइप के गैमिट देते हैं। मतलब कहा जाता है कि कुछ एल्गी है जो दो दो टू गैमिट्स है और दोनों के दोनों सिमिलर अपीयरेंस का होता है, तो इसमें आप कैटेगराइज नहीं करते हैं कि मेल गैमिट कौन सा है और फीमेल गैमिट कौन सा है, इसमें कैटेगराइज नहीं कर सकते हैं। तो बिल्कुल आपको दिमाग में आना चाहिए कि भैया जब कैटेगराइज अपन नहीं कर सकते तो यहाँ पे बात करते हैं कि कैटेगराइज नहीं कर सकते हैं, तो इसकी कंडीशन क्या है कि जैसे ही आ, आ, मतलब कि एनाइसोगेमस की बात करते हैं और हेट्रोगैम हेट्रो हेट्रोगैमीट की बात करते हैं तो यहाँ पे दोनों के दोनों अलग होते हैं। एज फॉर एग्जांपल हायर मतलब कि एनिमल के कंडीशन में और हायर प्लांट के कंडीशन, दोनों के दोनों, मतलब कि हायर प्लांट हायर एनिमल, तो इस सब में दोनों में क्या क्राइटेरिया है, दोनों के दोनों कंडीशन में आपका अलग-अलग दिखता है। तो इसमें मेल गैमीट को क्या बोलते हैं, एंथेरोजॉइड और स्पर्म बोलते हैं, लेकिन फीमेल गैमीट को क्या बोलते हैं, एग और ओवम। बस बस यही, ये इसी पॉइंट को अपने को हेडलाइन करनी है, मतलब कि आ, आ, इसको देखना है। तो बिल्कुल चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, और अपने को देखना है कि आगे चल के यहाँ पे सेक्सुअलिटी इन ऑर्गेनिज्म, मतलब कि सेक्स की बात करेंगे तो sexual reproduction in organism generally involves in the fusion of two fusion of gamete from two different individuals but not always true. क्या कह रहा है कि मतलब कि यहाँ पे कह रहा है कि ये जो है मतलब कि दो गैमीट का फ्यूजन होना हंड्रेड परसेंट ये सही नहीं है। हो सकता है कि यहाँ पे गैमीट की फ्यूजन दोनों सिमिलर ना हो, मतलब ऐसा भी हो सकता है कि आ, मतलब कि गैमीट की फ्यूजन भी ना हो, ठीक है ना, या गैमीट की फ्यूजन एक ही इंडिविजुअल के हो, ऐसा भी हो सकता है कि गैमीट दो अलग-अलग इंडिविजुअल का हो सकता है। दैट मीन्स कि यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल के कंडीशन में बात किया जा रहा है कि कौन-कौन सा यूनिसेक्सुअल कौन बाइसेक्सुअल होगा। तो यहाँ पे जैसे ही आगे बात करेंगे तो चलो यहाँ पे आ, बात करें सेक्सुअलिटी का, तो चलो आगे देखते हैं। तो चलिए प्लांट में है both male and female, that means कि ये क्या कंडीशन है, आ, मतलब कि दोनों के दोनों स्ट्रक्चर हो सकते हैं सेम प्लांट पे, तो उसे क्या बोलते हैं, बाइसेक्सुअल। और जब डिफरेंट प्लांट पे होगा तो उसे क्या बोलेंगे, यूनिसेक्सुअल। लेकिन सेवलर फंजाई और प्लांट के कंडीशन में ये इसे इसे होमोथैलिक कहते हैं और मोनोइसियस बोलते हैं। मोनो मतलब सिंगल और इसियस मतलब घर, एक ही घर के अंदर दोनों होगा, मेल मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट होंगे। तो उस कंडीशन में क्या होगा, उसको मोनोइसियस या उसे क्या बोलते हैं? मतलब बाइसेक्सुअल बोलते हैं। लेकिन जिस पे सिर्फ मेल होगा या फीमेल होगा तो उसे यूनिसेक्सुअल बोलेंगे। Use to denote the bisexual conditions, और जैसे ही अपन use to denote the bisexual condition and heterothallic कहने का मतलब है डायोसियस। डाय मतलब दो, दो घर हो और दोनों के दोनों घर अलग अलग, पति अलग पत्नी अलग, मतलब कि मेल, मेल पार्ट अलग और फीमेल पार्ट अलग, तो उस कंडीशन में क्या बोलते हैं? यूनिसेक्सुअल, ठीक है ना। ये कंडीशन है कि डिस्क्राइब द यूनिसेक्सुअल कंडीशंस। अब कह रहा है कि flowering plant unisexual male flower कैसा होता है जी? एस्टामिनेट, क्योंकि मेल फ्लावर के पास क्या होता है? सिर्फ एंथर, मतलब कि एंड्रोसियम, एंड्रोसियम में क्या एंथर, तो एंथर को आ, आ, मतलब कि क्या बोलते हैं भैया, एंथर किसमें होता है? स्टामेन में। एंड्रोसियम की एक यूनिट क्या? स्टामेन, और स्टामेन के पास स्टामेन होगा तो उसको स्टामिनेट फ्लावर बोलते हैं, दैट मीन्स कि बियरिंग स्टामेन। यहाँ पे सिर्फ जो फीमेल फ्लावर होगा उसको पिस्टिलेट बोलते हैं, उसके पास क्या होता है? पिस्टिल होता है। तो कंडीशन क्या है कि जैसे ही अपन बात करें कि एक तो स्टैमिनेट मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर पिस्टिलेट हो गया, लेकिन क्या हो कि both male and female flowers may be present on the same individuals, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या बोलते हैं उसको? मोनोइसियस कहते, ठीक है ना। On a separate individuals that is dioecious, और डायोसियस के कंडीशन में जैसे ही बात करें तो दो एग्जाम्पल आपको सामने दिखता है, that is a papaya and date palm. लेकिन जैसे ही अपन, अ, यहाँ पे, अ, डायोसियस के कंडीशन में जैसे बात करें तो कुकरबिट और कोकोनट के कंडीशन में, और यूनिसेक्सुअल की बात करते हैं तो यहाँ पे पपाया और डेट पाम के कंडीशन में तो बिल्कुल दिखता होगा। जैसे ही अपन बात करेंगे तो, अ, यहाँ पे यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल की बात करते हैं, लेकिन जैसे ही कुछ कुछ एनिमल ऐसा है जिसके कंडीशन में आपको दोनों के दोनों सेक्स ऑर्गन एक ही में पाया जाता है, उसका मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा, आपको कोड लिखता हूँ एस्टिल। दैट मीन्स कि ये स्पंज हो गया, ये टेपवर्म हो गया, ये अर्थवर्म हो गया और ये लीच हो गया। आपको दिमाग में ये रखना पड़ेगा कौन कौन सा ऑर्गेनिज्म ऐसा है, एनिमल ऐसा है जिसमें दोनों मेल और फीमेल दोनों के दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक ही के साथ है। तो मैंने आपको एग्जाम्पल में दिया, और उसे क्या बोल सकते हैं, उसे हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। और उसकी एग्जाम्पल मैंने क्या बताया आपको, क्या कोड में लिखना है, एस्टिल, ठीक है। एस बोले तो, एस बोले तो स्पंज, ठीक है ना, और टी बोले तो टेपवर्म, ई बोले तो अर्थवर्म और एल बोले तो लीच, याद रहेंगे। यहाँ पे जैसे ही बात करते हैं यहाँ पे तो आपका एग्जाम्पल बिल्कुल सेटिस्फाइड है कि इस, इस ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या होता है, male and female both part present. यहाँ पे जैसे बात करते हैं कि गैमीट फॉर्मेशंस के दौरान क्या-क्या होता है, जैसे बात करें कि गैमीट फॉर्मेशंस के दौरान जो सेल डिवीजन में होता है तो सेल डिवीजन कौन सा होता है, किस टाइप की सेल डिवीजन होती है। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे कि मेल और फीमेल, मेल और फीमेल गैमीट बनाने के लिए जो भी होता होगा, हो सकता है कि माइटोसिस के थ्रू बनता होगा या मियोसिस के थ्रू बनता होगा। तो इसका मतलब है कि सबसे पहले तो अपन बात करेंगे कि भैया गैमीट का नेचर कैसा होता है, हैप्लॉइड। चलो मैं फ्रेश करता हूँ, गैमीट का नेचर कैसा होता है, हैप्लॉइड। तो जैसे ही गैमीट का नेचर हैप्लॉइड हुआ तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं वहाँ पे रिडक्शन डिवीजन हो, और रिडक्शन डिवीजन जहाँ पे हो रहा है उसकी नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या हो जा रही है, आधी हो जा रही है। तो इसका मतलब है कि हायर प्लांट्स और हायर एनिमल के कंडीशन में क्या होगा आपका, रिडक्शन डिवीजन के थ्रू होगा गैमीट का फॉर्मेशन। लेकिन जैसे अपन बात करें कि कुछ कुछ जीव ऐसा होता है जो बेटा बिल्कुल उसकी पेरेंट बॉडी जो होता है हैप्लॉइड होता है। जब पेरेंट बॉडी हैप्लॉइड हो तो उसमें फिर मियोसिस का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। That means कि, अ, गैमीट फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा क्या, माइटोसिस। याद रहेंगे क्या होगा, माइटोसिस, बिल्कुल। तो चलिए यहाँ पे कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म, अ, अ, कुछ कुछ एग्जाम्पल है उसको मैं डिनोट करवाता हूँ, लेकिन इसमें क्या कंडीशन है कि किसका किसका कंडीशन में क्या होगा। Several organism belongs to the Monera, fungi and algae, bryophytes, gymnosperm, angiosperm, most of the animal including human being, जिसके पेरेंट बॉडी कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है। लेकिन जैसे ही हैप्लॉयड की कंडीशन में बात करें, हैप्लॉयड बॉडी की बात करें, तो इससे प्रीवियस जो भी आपको मिलेगा, कुछ फंजाई है, कुछ जो है ब्रायोफाइट्स है, कुछ एल्गी है, मोनेरा है, उसके कंडीशन में उसकी पेरेंट बॉडी कैसा होता है, हैप्लॉयड होता है, जिसमें हाफ सेट ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। तो अब इसमें गैमीट बनाना, इसमें पेरेंट बॉडी के अंदर जो गैमीट बनेगा, गैमीट में भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितना होना चाहिए, आधी होने चाहिए। और कौन सा प्रोसेस होगा जी, माइटोसिस, ठीक है। तो चलो, तो यहाँ पे जैसे ही बात करते हैं कि बहुत सारा ऑर्गेनिज्म है जिसके पेरेंट बॉडी कैसा होता है बेटा, हैप्लॉयड होता है, तो उसी का बात करेंगे कि यहाँ पे आपको दिख जाएगा उस टाइप का एग्जाम्पल, मतलब कि several organism belongs to Monera, fungi, algae, bryophytes, gymnosperm, angiosperm and most of the animals including human being, जो पेरेंट बॉडी कैसा होता है, मतलब कि यहाँ से अपन बात करें टेरिडोफाइट से, तो टेरिडोफाइट से लेकर के ह्यूमन बीइंग तक जो कंडीशन है उसकी पेरेंट बॉडी कैसा डिप्लॉयड होता है। जैसे मोनेरा, फंजाई, एल्गी, ब्रायोफाइट्स, इसकी पेरेंट बॉडी कैसा होता है, हैप्लॉयड होता है। मतलब कि मोनेरा, ये, ये मोनेरा, मोनेरा, फंजाई, एल्गी और ब्रायोफाइट्स किसका, उसका पेरेंट बॉडी कैसा हैप्लॉयड होता है। और इसके अलावा जैसे ही आगे बात करेंगे pteridophyte, gymnosperm, angiosperm including human being, तो वहाँ पे उसकी पेरेंट बॉडी कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि if diploid body has to produce haploid gamete, बिल्कुल ऐसा है, लेकिन अब क्या कह रहा है कि it is obvious that the meiosis, the reduction divisions has to occurs if the diploid has to produce haploid gamete, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे तो आप, आपको कुछ एग्जाम्पल दिखता होगा जो कि यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, सेक्सुअलिटी की बात कर रहा है, और दिमाग में आपको आना चाहिए कि सेक्सुअलिटी के कंडीशन में यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे तो आपको दो चीज़ें तो बिल्कुल दिमाग में आएगा कि भैया यहाँ पे बड़ी सी स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा कि दोनों के दोनों स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, अर्थवर्म है, फिर जो है कॉकरोच है, फिर यहाँ पे अपन बात करते हैं स्वीट, स्वीट पोटैटो फ्लावर जो बाइसेक्सुअल फ्लावर के कंडीशन में, और कुछ एल्गी और यहाँ पे मार्केंसिया का भी एग्जाम्पल है। मार्केंसिया में मेल और फीमेल दोनों पार्ट के बारे में चर्चा करी गई है। तो पहले तो अपन अर्थवर्म और इसके बारे में बात करते हैं। तो अर्थवर्म के कंडीशन में जो मैंने बात किया था कि बाइसेक्सुअल है बेटा, मतलब यहाँ के मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट है, लेकिन जैसे ही अपन बात करते हैं कॉकरोच का तो यूनिसेक्सुअल है, मतलब कि मेल पार्ट अलग और फीमेल पार्ट अलग। लेकिन जैसे ही हमें कारा की बात करना पड़ेगा, इट्स अ ग्रीन एल्गा, ठीक है ना, कारा की बात करना पड़ेगा तो कारा की कंडीशन क्या है कि ये उगोनियम है और क्या है ये फीमेल सेक्स ऑर्गन। जनरली क्या होता है कि मेल डोमिनेटिंग हमारा समाज है तो मर्द मेल ऊपर और फीमेल नीचे, ठीक है। तो लेकिन इसके कंडीशन में अलग है कारा के कंडीशन में कि मेल कहाँ है भैया, मेल नीचे है और फीमेल क्या है ऊपर है। तो फीमेल वाले पार्ट को बोलते हैं उगोनियम, ठीक है ना, और मेल वाले पार्ट को बोलते हैं एंथेरिडियम, मेल सेक्स ऑर्गन। लेकिन इसको बोला जाता है, ठीक है ना, यहाँ पे ये जो है ग्लोब की तरह है तो इसका नाम है ग्लोब्यूल, और इसका जो फीमेल वाला पार्ट है इसका नाम है नॉक्यूल। तो ये थोड़ा सा टर्मिनोलॉजी अलग है। तो मतलब इसको कारा को तो एकदम बिल्कुल याद रखना है, एग्जाम में सेवरल टाइम्स आया है नीट में, तो बिल्कुल आपको ये दिमाग में रखना पड़ेगा। अब चलिए बात करते हैं क्या कि कॉकरोच हो गई हमारी, तो यहाँ पे दो दो जो एग्जाम्पल बड़ी खूबसूरत एग्जाम्पल दिख रहा है बेटा, तो ये ये एग्जाम्पल आपके दिमाग में आपके जहन में घूमते रह, रहना चाहिए। जो जो एग्जाम्पल आपको दिख रहा है कि बिल्कुल ये जो है आ, आ, मतलब मार्केंसिया का एग्जाम्पल है और ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है स्वीट पोटैटो का, मतलब कि इसमें देखो बेटा ये ये फीमेल पार्ट है और ये क्या है मेल पार्ट है, तो दोनों पार्टें दिख रहा है, तो बाइसेक्सुअल फ्लावर है। यहाँ पे देखो मेल थैलस है मार्केंसिया का और ये फीमेल है। अब फीमेल मेल में कैसे आइडेंटिफाई करोगे, अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें, तो आप देखना कि खूबसूरत फ्लावर जहाँ पे लगे होंगे तो आप समझ जाना कि जनरली लड़की सुंदर होती है, तो आपको समझ में आना चाहिए कि फीमेल फ्लावर अक्सर क्या होता है सुंदर दिखेगा और मेल फ्लावर क्या होगा सुंदर नहीं दिखेगा। जो फ्लावर को बियर करता है उसको उसको क्या कहते हैं, जो मेल वाले पार्ट को बियर करता है उसको एंथ्रीडियोफोर बोलते हैं। फोर मतलब बियरर, एंथ्रीडिया को बियर करने वाला, मेल पार्ट को बियर, मेल गैमेट को बियर करने वाला, आर्चिगोनिया फीमेल पार्ट को बियर करने वाला। तो चलो आगे अपन बात करते हैं, यहाँ पे कुछ नंबर ऑफ क्रोमोजोम की बात करेंगे और उस क्रोमोजोम के लिए आपको ये बात करना पड़ेगा कि आपने जो भी बात करे हैं कि यहाँ पे क्रोमोजोम की नंबर की बात करेंगे। अब बहुत सारा, जैसे ह्यूमन बीइंग के बारे में बात करो तो ह्यूमन बीइंग में कितना क्रोमोजोम है, ह्यूमन बीइंग के कंडीशन में कितना क्रोमोजोम है, ह्यूमन बीइंग में 46 है। अब अब जैसे मैं बात करूंगा यहाँ पे ह्यूमन बीइंग, तो ये जिसमें हमने कहा कि दो तरह के आपके पास जो है आ, मतलब कि दो तरह के सेल्स होते हैं हमारे बॉडी में। एक सेल को बोलते हैं म्योसाइट, आ, मतलब कि जी जो जर्मिनल सेल्स है और एक सेल जो हमारे बॉडी में होता है उसका सोमेटिक सेल जो बॉडी सेल होता है। तो जर्मिनल सेल्स में क्या होता है, मियोसिस होता है। जनरली आपको दिमाग में हर समय रहना चाहिए कि मियोसिस किसमें होता है, जर्मिनल सेल्स में होता है, जो टेस्टिस और ओवरी के कंडीशन में होता है, तो उसके कंडीशन होता है। तो उस सेल को क्या बोलते हैं जी, मियोसाइट, जो कैसा नंबर का होता है, डिप्लॉयड नेचर का होता है। लेकिन जैसे अपन बात करेंगे क्रोमोजोम नंबर के बारे में बात करें तो यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें गैमीट में क्या करते हैं, मियोसाइट से क्या बन गया, गैमीट बना, तो गैमीट में नंबर ऑफ क्रोमोजोम क्या हो जाएंगे, यहाँ पे बेटा रिडक्शन डिवीजन हो रहा है तो वहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोजोम आधे हो जाएंगे। यदि ह्यूमन बीइंग में 46 है मियोसाइट में, जिस सेल में मियोसिस होती है उसको क्या बोलते हैं, मियोसाइट बोलते हैं। तो आ, मतलब कि जो जर्मिनल सेल्स है उसमें उसे उसे क्या बोलेंगे, मियोसाइट। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, आधी नंबर ऑफ क्रोमोजोम हो जाएगा। तो 46 है यहाँ पे यदि मियोसाइट में तो यहाँ 23 होगा। गैमीट में कितना, हाफ सेट ऑफ क्रोमोजोम, यहाँ एन हो जाएगा और यहाँ कैसा हो जाएगा, टू एन हो जाएगा। हॉर्स फ्लाई बारह, तो आधे कर लेना, हॉर्स फ्लाई में कितना, बारह क्रोमोजोम, रैट में कितना, 42 क्रोमोजोम, डॉग में 78, कैट में 38, ठीक है ना, फ्रूट फ्लाई में 8। ड्रॉ, ये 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 एग्जाम्पल है, ये इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है बाबू, आ, कैसे आप याद रखोगे इसको, कि मतलब कि एक प्लांट है टेरिडोफाइट्स, ठीक है, और टेरिडोफाइट्स के कंडीशन में जैसे ही बात करेंगे टेरिडोफाइट का, तो टेरिडोफाइट में सबसे पहले अपन बात करेंगे टेरिडोफाइट फर्न से एक एग्जांपल है आपका टेरिडोफाइट में, और फर्न में कितना है, इसमें 1260 क्रोमोजोम है। ये सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ क्रोमोजोम है प्लांट के कंडीशन में, जो गैमीट में कितना हो जाएगा आधा, ये मियोसाइट में 1260 है, इसमें कितना इतना। जैसे ही एप्पल की बात करें तो 34 है, राइस में कितना है भैया, आप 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 देखो राइस में कितना है 24, और मेज में 20, ठीक है, पोटैटो में 48, याद रहेंगे, पोटैटो में कितना 48, क्रोमोजोम थोड़ा सा देख लेना। बटरफ्लाई जो है सेवन मतलब कि 380 है, और बटरफ्लाई के अलावा जैसे ऑनियन की बात करें आप सेल में भी है तो 16, ठीक है ना। यहाँ पे बोल बोल रहा है कि डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म के कंडीशन में आपको बात करना पड़ेगा कि डिप्लॉयड में क्या क्या, मतलब कि डिप्लॉयड के कंडीशन में जो मियोसाइट होता है कैसा होता है, डिप्लॉयड होगा। डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में स्पेशली सेल है जिसको मियोसाइट बोलते हैं, और गैमीट मदर सेल उसको बोलते हैं, ठीक ठीक है ना। जो मियोसिस के द्वारा क्या कर रहा है, गैमीट को प्रोड्यूस कर रहा है, डिप्लॉयड सेल्स होता है। End of the meiosis only one set of chromosome incorporated into the gamete. Gamete में कितना, वन सेट, आधी सेट जो है क्रोमोसोम की जाएगी, ठीक है, कितना, आधी सेट ऑफ क्रोमोसोम कहाँ जाएंगे, गैमीट में जाएंगे।
ठीक है ना। हाफ सेट ऑफ क्रोमोसोम कहाँ जाएँगे, गैमीट में जाएँगे। तो थोड़ा सा आपको, अ, अ, ये याद रखना पड़ेगा। तो diploid and haploid chromosome number of organism क्या क्या है, कितना है। क्या यहाँ पे एक लाइन है कि मतलब कह रहा है कि is there any relationship in number of chromosome of meiocyte and, uh, gametocyte. क्या है, एकदम ऑब्वियस सी बात है कि दोनों में रिलेशन है। क्या रिलेशन है भैया कि जैसे अपन बात करें मियोसाइट में, तो मियोसाइट में two N number of chromosome होता है और इस मियोसाइट में क्या होता है बेटा कि मियोसिस होता है। जिस सेल में मियोसिस हो रहा है उसे क्या बोलते हैं, मियोसाइट, मतलब कि जर्मिनल सेल। जैसे मेल गैमीट, गैमीट बनते हैं स्पर्म, तो उसके टेस्टिस में होंगे जर्मिनल एपिथेलियल सेल्स, और फीमेल के कंडीशन में ओवरी में बनते हैं एग, तो वहाँ पे उस सेल में मियोसिस होते हैं, that's why it is known as क्या मियोसाइट। समझ में आ रहा है? मतलब कि जिस सेल में मियोसिस हो उस टाइप के सेल को क्या बोलते हैं जी, मियोसाइट बोलते हैं। जनरली हर एक सेल में मियोसिस नहीं होता, हमारे बॉडी सेल में सिर्फ माइटोसिस होता है। लेकिन जैसे ही बात करते हैं कि हमारी जो गैमीट बनने वाली गैमीट प्रोड्यूसिंग जो सेल्स होती है वो क्या होता है जी, वो, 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 वो जर्म सेल्स होता है, उसी, उसी, उसी में मियोसिस होता है, इसलिए उसको मियोसाइट बोलते हैं। दिमाग में ये रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसको गैमीट मदर सेल भी बोलते हैं। ये कहाँ जाते हैं, रिडक्शन डिवीजन मियोसिस में जाते हैं और ये गैमीट को बनाते हैं। End of the meiosis only one set of chromosome incorporated into the gamete. Gamete में आधे क्रोमोसोम जाएँगे। तो यहाँ पे क्या किया, ये, ये, ये मियोसाइट है और मियोसाइट क्या करेंगे, गैमीट बनाएँगे। तो इसमें मियोसिस के दौरान क्या हो जा रहा है, आधा हो जा रहा है क्रोमोसोम नंबर। चलो ये बात हो गया। तो दोनों में, दोनों में रिलेशन है, मतलब कि relationship in number of chromosome in meiocyte and gamete. तो जो, जो गैमीट में मियोसाइट में टू एन और ये मियोसिस करके क्या कर दिया, एन कर दिया, तो बिल्कुल रिलेशनशिप है। तो चलिए यहाँ पे गैमीट की ट्रांसफर बात करते हैं। तो गैमीट ट्रांसफर में आपको बहुत सारी बात, अ, करने को मिलेगा कि जैसे अपन बोलते क्या कि भाई after the formation of male and female gamete must be physically brought together is a facilitated fusion, that means कि फर्टिलाइजेशन, मतलब कि गैमीट की ट्रांसफर करके क्या करते हैं, मेल गैमीट को ट्रांसफर कर करके फीमेल के पास, फीमेल गैमीट के पास ले जाते, ठीक है, फीमेल गैमीट के पास ले जाते। तो जैसे ही आपको बात करें कि भाई, अ, अ, इसके कंडीशन में क्या बात करना है कि यहाँ पे जैसे आपको बात किया जाए कि formation of male and female gamete must be physically brought together to facilitate the fertilization. Fertilization करनी है उसको एक न, अ, मतलब कि ऐसे साइट पे ले जानी है कि जहाँ पे क्या हो कि फर्टिलाइजेशन हो। तो कहीं ना कहीं आपको, अ, दिखेगा कि फर्टिलाइजेशन के लिए क्या चाहिए कि एक दूसरे गैमीट के पास आना जरूरी है। तो this is responsible for the transformation, transfer of gamete from male to female और फीमेल टू मेल। मतलब जनरली नहीं होता है, जनरली फीमेल टू मेल नहीं, मेल टू फीमेल होता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि इस तरह की फर्टिलाइजेशन वाली बात जो करते हैं अगला स्टेप में करेंगे, मतलब कि फर्टिलाइजेशन वाली में ठीक है ना। तो यहाँ पे जैसे ही बात करते हैं कि अंडर हा गैमीट मीट, बहुत ही अच्छे सवाल है कि have you ever wonder how the gamete meet, मतलब कि कहीं ना कहीं केमिकली अट्रैक्शन होता है, मतलब कि इंटरेक्शन होता है। जैसे हमने बहुत सारे वीडियो में आपको बात किया है कि जैसे मान लो कि आपका पॉलिनेशन होती है तो मेल गैमीट का ट्रांसफर होता है एंथर से स्टिग्मा पे, that is known as pollination. और पॉलिनेशन क्या करते हैं, पॉलिनेशन के दौरान जो है यहाँ पे जर्मिनेट करके पॉलन ट्यूब बनाते हैं। तो भैया ये कंपेटेबिलिटी टेस्ट होती है यहाँ पे। अब पॉलन ग्रेन रिसीव करेंगे, पॉलन ग्रेन जो है ये ये सिमिलर टाइप के स्पीसीज होंगे। मान लो कि मैंगो का है तो मैंगो के ऊपर ही, मैंगो के फीमेल फ्लावर के ऊपर ही पॉलन ग्रेन गिरेंगे तो जा करके ये पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होगा, अन्यथा नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं केमिकली इंटरेक्शन होता है, कीमोटैक्टिक मोमेंट होता है। कहीं ना कहीं हो सकता है कि वहाँ पे टिश्यू मैचिंग होता है, बिल्कुल होता है। जैसे ह्यूमन बीइंग के कंडीशन में बात करूँ तो फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन मेल और फीमेल दोनों गैमीट पे प्रेजेंट होते हैं, दोनों एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करते हैं, देन आफ्टर रिकॉग्नाइजेशन ये फर्टिलाइजेशन में फर्टिलाइजेशन करते हैं। तो ऐसा होता है। यदि ऐसा ना हो तो उस कंडीशन में फर्टिलाइजेशन इम्पॉसिबल है। ऐसा होता तो भाई बंदर और इंसान इंसान कपलेट करते और बंदर इंसान से बच्चा पैदा करते, ऐसा संभव नहीं, इम्पॉसिबल है। तो बिल्कुल यहाँ पे बात करते हैं कि आ, आ, आपको आ, ये बात करें कि गैमीट का मिलना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। In majority of organism male gamete motile होते हैं और फीमेल गैमीट कैसा होता है, स्टेशनरी होता है। बहुत ही धांसू और उम्दा किस्म के लाइन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। ये लाइन को आप दिमाग पे रखिएगा कि भाई यहाँ पे जैसे अपन बात करें, ठीक है ना, majority of organism male gamete motile होते हैं और फीमेल गैमीट कैसा होता है, स्टेशनरी होता है। लेकिन एक्सेप्शन, एग्जांपल फ्यू, एफ से क्या हो गया फ्यू, और एफ से क्या होगा fungi. Few fungi and algae के कंडीशन में कि मेल और फीमेल दोनों गैमीट कैसा होता है, मोटाइल होता है। जनरली क्या होता है कि मेल गैमीट मोटाइल होता है, एम से मेल, एम से मोटाइल, फीमेल गैमीट क्या होता है, स्टेशनरी होता है। इन्हें जो both type of gamete are motile, ये बात आपकी एकदम हेडिंग हेडिंग मतलब कि हाईलाइट करिए। In several simple plant like algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, मतलब कि pteridophyte, water is a medium that which gamete will met to each other, एक दूसरे से मिलते हैं, गैमीट ट्रांसफर टेक्स प्लेस होता है। तो आप कह रहे हैं male gamete fails to reach the female gamete. To compensate this loss, male gamete uh, during transport, the number of male gamete produced is several thousand more than the female gamete. Female gamete से ज़्यादा बनने होते हैं, इनको जा करके उनसे मिलना है, तो मिलने के लिए क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है कि इसके लिए वनरेबल कंडीशन होता है कि हो सकता है प्रेडेटर्स इसको खा जाए, प्रेडेटर्स इसको खा जाए तो उस कंडीशन में क्या होगा, हो सकता है कहीं डेसिकेशन हो जाए, डैमेज हो जाए। उस डैमेज और डेसिकेशन को बचने के लिए क्या करते हैं कि ये कंपनसेट करने के लिए मेल गैमीट के नंबर क्या करते हैं, बहुत ही ज़्यादा बनाते हैं। तो अब, अब यहाँ पे जैसे अपन बात करें आगे, तो यहाँ पे देखिए दो गैमीट को मैं फ्यूजन के लिए दिखाता हूँ और दोनों फ्यूजन की बात होती है तो कौन-कौन सा है, किस तरीके से है, उसकी बात करेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पे फ्यूजन की बात करो तो बिल्कुल आपको दिखता होगा कि यहाँ जो बात करेंगे कि वैसा गैमीट की बात कर रहे हैं जो गैमीट क्या कर रहा है, फ्यूजन कर रही है। मतलब कि यहाँ पे देखिए क्लेडो, क्लेडोफोरा है, कुछ नहीं, पीछे भी आप देखे थे आइसोगैमस, दोनों सिमिलर टाइप के गैमीट की बात करें तो वहाँ पे दोनों सिमिलर टाइप के गैमीट का फ्यूजन हो गया। तो फ्यूजन होने के बाद क्या होता है, जायगोट का फॉर्मेशन, जायगोट ये डेवलप होकर के न्यू इंडिविजुअल्स बना दिए। और ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है बेटा, यहाँ पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन होकर के पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन हो रहा है, ये स्ट्रक्चर, ठीक है ना। In in seeded plant pollen grain carry करते हैं मेल गैमीट को, ठीक है ना, और ovule have egg, pollen grain produce anther, therefore have to be transferred to the stigma, therefore it can lead to the fertilization. और क्या कह रहा है कि बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल के कंडीशन में सेल्फ फर्टिलाइजिंग प्लांट, जैसे बात करते हैं कि बाइसेक्सुअल पी प्लांट की बात करो, गार्डन पी, ठीक है ना, स्वीट पाइसम सटाइवम की बात करते हो, तो यहाँ पे कह रहे हैं transfer of pollen grain to the stigma respectively easily to the anther and stigma located close to another, मतलब कि इसमें सेल्फ पॉलिनेशन वाली बातें होती हैं, बाइसेक्सुअल फ्लावर है, यहाँ पे इजीली जो है ये कांटेक्ट में आते हैं। बट क्रॉस पॉलिनेशन के समय क्या होता है कि यहाँ डायसिस प्लांट की रिक्वायरमेंट होता है, मतलब कि दोनों के दोनों अलग-अलग, मेल अलग और फीमेल अलग। तो इस जगह पे अपन स्पेशलाइज इवेंट की बात करते हैं पॉलिनेशन और ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन की बात करते हैं, तो क्रॉस फर्टिलाइजेशन के कंडीशन में तो pollen grain germinate on the stigma of the pollen, ठीक है ना, stigma and pollen to grow to carry the male gamete to the ovule and discharge the male gamete into the egg near the egg. In dioecious animals male and female gamete are formed in different individuals. समझ में आ रहा है ना, मतलब कि अलग-अलग तरह के, अ, मतलब मेल अलग फीमेल अलग, दोनों के दोनों अलग-अलग गैमीट बनाते हैं और एक दूसरे पे जा कर के मेट करते हैं। मेट करने के बाद कैसे प्लांट की बात करो तो वहाँ पे जा कर के जर्मिनेट करता है, जर्मिनेट करके क्या करता है, पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन करता है। तो थोड़ा सा इस पॉइंट को मैं लोकलाइज कर देता हूँ, ये बातें हो गई है। अब क्या कह रहा है कि in organism must evolve the special mechanism for gamete transfer, ठीक है ना, successful transfer content together of gamete is essential for the must Critical event of the sexual reproduction and fertilization. जैसे ही बात करते हैं फर्टिलाइजेशन का, बेटा फर्टिलाइजेशन के लिए बहुत सारे वर्ड यूज करते हैं। यहाँ पे सिंगेमी और फर्टिलाइजेशन इज आगे चलिएगा इंटरचेंजेबल है। कहने का मतलब है कि दोनों के दोनों फ्रिक्वेंटली यूज होता है, या आप या चाहे सिंगेमी बोलो चाहे उसको fertilization, both are synonymous to one another, एक दूसरे के सिनोनिम्स है, दोनों के सिमिलर नेम है। ये वाइटल इवेंट होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का फ्यूजन ऑफ गैमीट की कंडीशन में। तो अब फर्टिलाइजेशन दोनों तरह के हैं, एक तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है, दूसरा इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है। मतलब कि external fertilization outside the female body, यदि मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन होता है दैट इज एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. वो कहाँ होता है? जनरली एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में, पानी में होता है। जैसे अपन बात करें फ्रॉग फिशेज की बात करते हैं, मतलब कि एम्फीबियंस की बात करें, फिशेज की बात करें, तो ये सब में क्या होता है, fertilization outside the female body होते है, पानी में होता है। जैसे ही अपना बात करेंगे कि ऑफन यूज फॉर द, यहाँ पे, uh, ये जो है रिजल्ट इनटू द दोनों के फ्यूजन हो गए मेल फीमेल का, और क्या बनेगा, जायगोट बनेगा। अब आगे चलो, यहाँ पे बात करते हैं कि किस तरीके के फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं, एक्सटर्नल इंटरनल की बात कर लिए। अब यहाँ पे होता क्या है कि जैसे आपसे क्वेश्चन बोला जाता है भाई कि सिंगेमी एंड फर्टिलाइजेशन इंटरचेंजेबल, एकदम बिल्कुल है। What would happen if syngamy does not occurs, क्या होंगे जब सिंगेमी नहीं होगा? तो कंडीशन है कि बिल्कुल, अ, सिंगेमी नहीं होगा तो हो सकता है जायगोट का फॉर्मेशन नहीं हो, लेकिन बहुत सारे ऐसे आपके पास ऑर्गेनिज्म है जो सिंगेमी के व-, अ, नहीं होने के बावजूद भी बच्चे पैदा करते हैं। हाँ जी बिल्कुल, नेचर में ऐसा है। जो एग्जाम्पल के तौर पे आपको मैं बता दूँ कि कुछ-कुछ ऑर्गेनिज्म है जो जिसमें क्या होता है, पार्थेनोजेनेसिस होता है, एक प्रोसेस होता है जिसमें सिर्फ मेल गैमीट ही क्या करते हैं, बच्चे पैदा करते हैं। तो इसके करने, कहने का मतलब क्या है कि इसमें कुछ एग्जाम्पल है बेटा जो मेंशन करता हूँ मैं। ऑर्गेनिज्म जैसे रोटिफर है, हनी बी है एंड कुछ लिजार्ड्स है, U S A lizard, L S A lizard, Lacerta saxicolor American lizard है, उसके कंडीशन में होता है। बर्ड्स में भी होता है, जैसे एज फॉर एग्जाम्पल टर्की, बत्तख, समझते हैं ना। Female gamete undergo the development from the new organism without fertilization, that is known as parthenogenesis. बिल्कुल दिमाग में रखना। अब यही दोनों के दोनों सिनोनिमस वर्ड है, ये तो हम एनिमल के लिए बात करें, लेकिन प्लांट के लिए भी ऐसे ही बात होता है बेटा कि प्लांट में भी बिना फर्टिलाइजेशन का क्या होता है, फ्रूट का फॉर्मेशन हो जाता है, उसे पार्थेनोकार्पिक बोलते हैं, ठीक है ना, पार्थेनोजेनेसिस बोलते हैं, और उससे, उससे, अ, पार्थेनोकार्पी बोलते हैं, और जिससे मतलब कि जो, अ, जो फ्रूट बनता है उसे पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बनते हैं। जनरली पार्थेनोकार्पिक एक प्रोसेस है जो अपनाया जाता है आजकल के दिन में। कैसा कैसा मतलब कि सीडलेस फ्रूट को फॉर्मेशन के लिए, जैसे ग्रैप हो गया, अ, आपको बनाना हो गया, कुछ सर्टेन, अ, स्पेसीज है जिसमें नंबर ऑफ सीड कम करने के लिए, जैसे ऑरेंज हो गया, ठीक है ना। अब कह रहा है कि where does the syngamy occurs, कहाँ होता है, तो दोनों क्राइटेरिया मैंने बताया कि ये आउटसाइड द बॉडी हो सकता है या इनसाइड द फीमेल बॉडी हो सकता है। जो आउटसाइड होता है उसको क्या बोलते हैं जी, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। तो जनरली इसके लिए बात करूँ, जो मैं बिल्कुल हेड पॉइंट को हिट करता हूँ, आउटसाइड द ऑर्गेनिज्म जिसे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, जनरली किस में होता है, तो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में होता है। Gamete in the surrounding mediums, water में, तो चांस ऑफ सिंगेमी यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, enhance the chance of syngamy. तो गैमीट के नंबर क्या होंगे, नंबर ऑफ गैमीट जो है ज़्यादा से ज़्यादा होगा, ठीक है ना। This happens in the bony fishes frog, ठीक है ना, large number of offspring produce, ठीक है ना। अब डिसएडवांटेज इसकी क्या है कि भैया बहुत ही ज़्यादा वन, अ, वल्नरेबल है। क्या कंडीशन है, किसके लिए, प्रीडेटर से थ्रेटिंग से अप टू द एडल्टहुड, मतलब कि जवानी तक उसको प्रॉब्लम होती है। हो सकता है कि अंडे को खा जाए या बच्चे और बच्चे को खा जाए प्रीडेटर्स जो, जो उसके शिकार हैं। अब क्या कंडीशन है बेटा, जैसे आगे चलेंगे तो यहाँ पे छोटी सी बात और है, इसको, अ, मैं थोड़ा सा, अ, यहाँ पे, अ, लाइट की प्रॉब्लम है, अ, तो बिल्कुल मैनेज करिएगा, मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ इसको, अ, बैटरी आपकी कभी भी वीक हो जाएगी, कहीं बाहर हूँ मैं, ठीक है। चलो यहाँ पे बात करें जैसे तो, अ, दूसरा इंटरनल फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं। मेनी टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म के कंडीशन जो, जो, अ, मतलब कि यहाँ धरती पे रहने वाले हैं, जिसमें फंजाई है, हायर एनिमल्स है, प्लांट्स है, ठीक है ना, रेप्टाइल, बर्ड्स, मैमल्स है। Majority of the plant, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, सारे के सारे syngamy occurs in the body of the female organism, hence this process is known as internal fertilization. अब कह रहे हैं कि in all these organism egg is a form inside the female body, ठीक है ना। बहुत ऐसा है जो उसके अंदर क्या होता है कि फीमेल बॉडी के अंदर ही एग बनते हैं। और कंडीशन क्या है कि जैसे आपको बात करें तो यहाँ पे, अ, आगे चल के थोड़ा सा, अ, ओविपेरस विविपेरस के कंडीशन में बात करना पड़ेगा, अ, आगे थोड़ा सा बात करेंगे। They fuse to the male gamete, ठीक है ना। In, uh, organism exhibiting the internal fertilization, the male gamete motile has reached to the egg in order to fuse it, then, uh, through the number of sperm produces in large number. जैसे ह्यूमन बीइंग के कंडीशन बात करो तो एक इजैकुलेशन में लगभग, uh, मतलब 200 टू 300 मिलियन से स्पर्म जो है प्रोड्यूस होते हैं एक एक को फ्यूज करने के लिए। It's, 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 it's a very sufficient for the fertilization, ठीक है ना। In, uh, seeded plant however the non motile male gamete carried होते हैं एक पॉलन ट्यूब के माध्यम से, ठीक है ना। जैसे ही अपन बात करें आगे तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं बेटा। एक पोस्ट फर्टिलाइजेशन में दो इवेंट्स को आपको बिल्कुल दिमाग में रखना पड़ेगा और दोनों के दोनों इवेंट्स एक्चुअली करना क्या है, कि यहाँ पे दोनों इवेंट्स में एक तो अपन बोलते हैं कि जायगोट का फॉर्मेशन होगा। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है कि मेल और फीमेल गैमीट की फ्यूजन होती है तो उससे जायगोट बनते हैं, फ्यूजन होती है फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनते हैं, रिजल्ट क्या है, जायगोट। अब जायगोट का डेवलपमेंट होता है, जायगोट से एम्ब्रियो के बनने के प्रोसेस को एम्ब्रियोजेनेसिस बोलते। अब कंडीशन दो दो इवेंट पढ़ेंगे, जायगोट का फॉर्मेशन एंड एम्ब्रियोजेनेसिस। और एम्ब्रियोजेनेसिस के अंदर दो चीजों को पढ़ते हैं, सेल डिवीजन और सेल का डिफरेंशिएशन, बिल्कुल। और इसी से क्या होंगे, इंडिविजुअल के सेल बनेंगे, सेल से टिश्यू बनेगी, टिश्यू से ऑर्गन बनेंगे, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनेंगे, ऑर्गन सिस्टम से इंडिविजुअल बन जाएँगे। बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सा फंडा है। तो यहाँ पे जैसे ही आपको बात करें मैं, तो क्या बात करते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा फर्टिलाइजेशन इंटरनल एक्सटर्नल हो गए, हेडलाइन बनाइएगा। इवेंट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कंडीशन में फॉर्मेशन ऑफ जायगोट, यहाँ पे बात करते हैं जायगोट का फॉर्मेशन, और दूसरे क्या है एंड एम्ब्रियोजेनेसिस। एम्ब्रियो का बनाना आपका पोस्ट फर्टिलाइजेशन कंडीशन में है, एम्ब्रियोजेनेसिस के कंडीशन में यहाँ पे जायगोट की बात करते हैं। तो formation of diploid structure is universal in sexually reproducing organism. जो भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, जैसे ही बात करते हैं in organism external fertilization, zygote is formed in external medium, कहाँ, पानी में। Exhibit internal fertilization, zygote is a form inside the body of the organism. Further, the development of zygote depend on the life cycle of the organism and the environment it is exposed to. In organism brought to the fungi, algae, किसके किसके कंडीशन में फंजाई, ठीक है ना, फंजाई है, एल्गी है, जायगोट डेवलप होता है थिक वॉल के कंडीशन में, जो जायगोस्पोर बोलते, ठीक है। रेजिस्टेंस होता है for the, uh, to the desiccation and damage, damage होने से अंडरगो द रेस्टिंग पीरियड होते हैं बिफोर द जर्मिनेशन। अब कह रहा है कि ये organism with haplontic life cycle, ठीक है ना, मैं पीछे भी चर्चा करने वाला था लेकिन वहां पे नहीं किया। Zygote divide by the meiosis, बिल्कुल आ, आपको दिखता होगा। यहाँ पे थोड़ा सा बात करें कि थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत है कि in organism haplontic life cycle यहाँ पे zygote divide by the meiosis, क्योंकि भाई उनको उनको पूरे के पूरे बॉडी जो है हैप्लॉइड बनानी है। लेकिन यहाँ पे मैंने लाइफ साइकिल के बारे में चर्चा किया कि दोनों के दोनों हैप्लॉइड, जिसका बॉडी बॉडी है और जिसका डिप्लॉयड बॉडी है, मतलब कि मेन बॉडी है, उसके कंडीशन में यदि हैप्लॉइड है तो वो गैमीट जो बनाएगा माइटोसिस के थ्रू बनाएगा, ठीक है, लेकिन डिप्लॉयड है तो जो उसमें गैमीट बनेंगे मियोसिस के द्वारा। इतना पॉइंट आप दिमाग में रखिएगा।
ठीक है, यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे आगे चल के तो अपने को क्या कंडीशन दिखना पड़ेगा कि ये पॉइंट सब आप देख लीजिएगा, ठीक है ना। दिया हुआ है कि consult your eleventh class book to find out the what kind of development takes place in the zygote in organism with diplontic and haplontic life cycle. वही कंडीशन है, क्राइटेरिया मैं थोड़ा सा ऊपर दे रहा हूँ, आप uh, थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो बट यहाँ पे देखिए थोड़ा सा, मान लीजिए कि मैं फंजाई की बात करता, उसके प्लांट बॉडी ये है, इसमें हमको क्या करना है कि यहाँ पे गैमीट बनाना है, तो भैया आप मियोसिस के थ्रू तो बना नहीं सकते, ये ऑलरेडी कैसा है, हैप्लॉइड है। तो यहाँ पे किसके जरिए क्या करते हैं, माइटोसिस के जरिए बनाते हैं। और ये क्या किए, एक गैमीट ये हो गया, एक तो मेल गैमीट होगा, दोनों को दोनों गैमीट आकर के क्या करेंगे, दोनों के दोनों फ्यूज करेंगे तो जायगोट बनेगा। तो जायगोट अब क्या हो जाएगा, टू एन, ये भी एन, ये भी एन। तो भैया अब जो जायगोट बनेगा इसको स्पोर भी बनाना है, तो यहाँ पे जायगोट में मेयोसिस होता है और मियोस्पोर बनाते हैं। अरे ठीक है, स्पोर बनाते हैं जो एन हो गया, और ये जर्मिनेट करके क्या करता है, जर्मिनेट करके हैप्लॉइड, हैप्लॉन्टिक, हैप्लॉइड जो है प्लांट बॉडी बनाता है, that is haplontic life cycle. लेकिन डिप्लॉन्टिक के कंडीशन में जैसे ही बात करो बेटा कि आपकी या हमारी या ब्रेव प्लांट की जो बॉडी होती है वो डिप्लॉयड होता है, और इसमें क्या होता है कि मियोसिस के जरिए क्या करते हैं, मियोसिस के जरिए आपकी गैमीट बनती है, तो ये हो गया। और फीमेल एक और गैमीट लिए, दोनों के दोनों गैमीट फ्यूज किया, अब फ्यूज करने मतलब कि आगे चल के अपन बात करेंगे, दोनों के दोनों गैमीट को फ्यूज किए तो एक स्ट्रक्चर बना जायगोट, और जायगोट में डेवलपमेंट हो गया तो एम्ब्रियो बना, और एम्ब्रियो में डेवलपमेंट होते तो कोई ऑर्गेनिज्म बन गया। तो ये डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, और ये क्या हो गया, ये हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है। तो दोनों के दोनों लाइफ साइकिल आपको पीछे देखने को है, बट कोई बात नहीं है, यहाँ पे मैंने दिखा दिया आपको। अब क्या कर रहा है कि जायगोट एक वाइटल लिंक है बेटा, जो क्या करता है कि दो जनरेशन्स को जोड़ने का काम करता है। अभी मैं हूँ, कल बच्चा होने वाला है, तो बच्चे के होने से पहले जायगोट बनते। दुनिया में जितने भी जीव है जो सब के सब जीव डेवलप हुए सिंगल सेल से, और हम लोग भी हुए, दैट इज क्या, जायगोट। याद रहेंगे। Zygote is a vital link to ensure the continuity of species between the organism of one generation to the next generation, ठीक है ना। Every sexually reproducing organism including human beings, ठीक है ना, life is a life begins with a single cell zygote, जो इसका नेचर कैसा, टू एन वाली, ठीक है ना। अब एम्ब्रियोजेनेसिस है, और एम्ब्रियोजेनेसिस में हमने कहा कि एम्ब्रियोजेनेसिस होता क्या है कि जायगोट से क्या होता है बेटा, जायगोट से एम्ब्रियो का बनना, जायगोट से एम्ब्रियो का बनना एम्ब्रियोजेनेसिस है। इसमें दो चीज होता है, एक तो होता है सेल डिवीजन, जो माइटोसिस अब सिर्फ क्या होने को है, अब सिर्फ माइटोसिस हो गए पूरे के पूरे में, और दूसरा प्रोसेस क्या होगा बेटा, सेल डिफरेंशिएशन, मतलब कि सेल से ऑर्गन और टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम से इंडिविजुअल, मतलब डिफरेंशिएट होंगे सेल सब, पर्टिकुलर फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो यहाँ पे जैसे ही एम्ब्रियोजेनेसिस की बात करो तो एम्ब्रियोजेनेसिस में दो ही बात करेंगे, कि एम्ब्रियो के बनने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं? एम्ब्रियोजेनेसिस। किससे भैया? जायगोट से एम्ब्रियो बनने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं? एम्ब्रियोजेनेसिस। ये बात याद रहेगा। अब क्या कर रहा है कि during the embryogenesis zygote undergo the cell division, जो माइटोसिस और एंड सेल डिफरेंशिएशन। जायगोट कैसा जी? सिंगल सेल, एक ही सेल है, उसमें क्या होते हैं? सेल डिवीजन होंगे, mitosis. Mitosis is responsible for the increase in number of cell. Cell जैसे बढ़ेंगे तो सेल में स्पेशलिटी आएगी, डिफरेंशिएट करेंगे, ऑर्गन बनाएँगे, टिश्यू बनाएँगे, ठीक है ना, ऑर्गन सिस्टम बनाएँगे, ये सारे के सारे। While the cell division increase the number of cell, वही बात कर रहे हैं, developing embryo cell differentiation helps in the group of cells to undergo the certain modification to form a specialized tissue, organ and organ system and form organism, ठीक है ना। अब क्या कर रहा है कि you have study about the process of the cell division differentiation in previous classes, आपने पढ़ा है ये सब के सब। बेटा देखो ये आपकी जो बुक है एकदम रिसेंट अपडेटेड बुक है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा पोर्शन बचा हुआ, समरी आपको खुद से करनी है, ठीक है ना, समरी आपको खुद से करनी है। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। चलो यहाँ पे बात करेंगे। चलिए ये अब बात करते हैं according to the development of the development and differentiation, development organism के uh, मतलब कि जायगोट के डेवलपमेंट के बेसिस पे अपन बात करते हैं तो दो तरह के ऑर्गेनिज्म, अमूमन तीन तरह के ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं, ओविपेरस, विविपेरस और ओवोविविपेरस। तो जनरली आपकी एनसीईआरटी ने मेंशन करी है क्या भैया कि एक तो ओविपेरस होता है, दूसरा विविपेरस। अब ओविपेरस क्या होता है, जो अंडे देने वाले होते हैं उसको क्या बोलते हैं, उस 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 एनिमल को, उस ऑर्गेनिज्म को ओविपेरस बोलते हैं। जो बच्चे देने वाले हैं उस ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं, विविपेरस बोलते हैं। अब ओविपेरस में भी कंडीशन है दो तरह का, एक को फर्टिलाइज एक देंगे, दूसरा अनफर्टिलाइज एक देंगे। जनरली कंडीशन क्या है कि जो बर्ड्स है, रेप्टाइल्स, इसके कंडीशन में क्या होता है कि फर्टाइल एग देते हैं। एक कौन कौन देते हैं, समझ में आ रहा है ना? अरे जनरली क्या, एम्फीबियन, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, फिशेस, ठीक है ना, ये सब क्या करते हैं, अंडे देते हैं, ओविपेरस हैं। जैसे ह्यूमन बीइंग के कंडीशन में बात करो, majority of the human being क्या है जी, विविपेरस है, जो बच्चे पैदा करते हैं। लेकिन ओवोविविपेरस की बात करते हैं, जैसे शार्क्स के कंडीशन में होते हैं, जो नॉन प्लेसेंटल होते हैं, लेकिन जायगोट मतलब कि एग को अंदर ही वो क्या करते हैं, आप, आप जो है मतलब कि इंक्यूबेशन वहाँ उसकी अंदर में ही होती है। तो कंडीशन क्या है कि ओविपेरस की जैसे ही अपन बात करेंगे तो development of zygote takes place outside the body of the female parent और इनसाइड, दोनों कंडीशन हो सकता है। तो ले एग कैसा फर्टिलाइज और अनफर्टिलाइज हो सकता है एग, और उससे क्या होता है, बेबी आते हैं। ओविपेरस एनिमल के कंडीशन में जैसे बात करते हैं तो रेप्टाइल्स है, बर्ड्स है, ठीक है ना, एम्फीबियंस है। तो fertile egg covered by the calcareous shell, किसके किसके कंडीशन में बर्ड्स और रेप्टाइल्स जो एग देते हैं फर्टाइल फर्टिलाइज एग देते हैं, लेकिन एम्फीबियन और फिशेज के कंडीशन में अनफर्टिलाइज एग देता है और पानी में देता है, ठीक है ना। ये सब देते हैं, लेकिन इसके पास क्या होता है, कैलकेरियस सेल होता है, कैल्शियम कार्बोनेट की एक सेल बनी होती है, कवच बनी होता है, और ये सेफ प्लेस में एनवायरनमेंट में आकर के देते हैं, इंक्यूबेशन होती है, फिर जो है ये क्या बनते हैं, इससे बच्चा बाहर आते हैं हैच आउट होकर के। अदर साइड जो वो भी विविपेरस की बात करते हैं, majority of the mammal including human being, zygote develop होता है, उससे क्या यंग वंस होते हैं फीमेल बॉडी के अंदर, और लास्टली क्या होता है गेस्टेशन पीरियड होते हैं, बच्चे की डिलीवरी होती है, बच्चे बाहर आते हैं। तो इस तरह के ऑर्गेनिज्म क्या बोलते हैं, ओविपेरस। लेकिन जैसे कैंगरू के कंडीशन में, अपन शार्क के कंडीशन में बात करें तो क्या होता है कि इंक्यूबेट करते हैं कैसे बेबी को, तो मतलब कि इमेच्योर बेबी बाहर आते हैं, उस बेबी को बाहर में एक स्पोर्चन पॉच होता है, स्पोर्चन पॉच होता है, उसमें जाकर के उसको क्या करते हैं, नरिशमेंट करते हैं। तो because the proper embryonic development and protections, ठीक है ना। अब क्या कर रहा है कि यहाँ पे क्या करते हैं कि deliver out the body of the female organism, because proper embryonic care and protection, the chance of the survival of the young ones is greater than the greater in greater in viviparous. मतलब क्या रहा है कि जो ओविपेरस होते हैं उसमें सराउंडिंग से, नेचर से, प्रेडेटर से वल्नरेबल है, ज़्यादा थ्रेटिंग है उसके अप टू द एडल्टहुड। लेकिन इसके कंडीशन में क्या होता है कि जो बच्चे बहुत ही सेफ्टी से नौ महीने तो मतलब कि तकरीबन जैसे विविपेरस की कंडीशन में बात करें तो बच्चे की केयरिंग होती है within a womb, outside the womb, मतलब कि माँ के गर्भ में और गर्भ से बाहर भी पूरा केयर है, लेकिन उसके कंडीशन में नहीं है। In flowering plant zygote is a form inside the ovule, ovule के अंदर बनते हैं, ठीक है ना। सेपल पेटल्स ये आफ्टर पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस करते हैं बात, पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस प्लांट के कंडीशन में तो क्या होता है बेटा कि फर्टिलाइजेशन के कंडीशन में यहाँ पे बात करें तो आपको क्या होता है कि ओवरी जो है फ्रूट में चेंज हो जाते हैं, ओवरी की वॉल जो है पेरिकार्प में मतलब फ्रूट की वॉल में चेंज हो जाता है और ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो जाता है। सेपल पेटल्स और स्टामेन सब क्या होता है फॉल ऑफ हो करके गिर जाते हैं। उसको मैं लाइन से बता रहा हूँ, आपको दिमाग में आ जाएगा कि फ्लावरिंग प्लांट में जायगोट जो है बनते हैं कहाँ पे, ओव्यूल में। आफ्टर फर्टिलाइजेशन सेपल पेटल ये सारे के सारे गिर जाते हैं, fall off from the plant body. अब अब क्या कर रहा है कि यहाँ पे जैसे ही बात करते हैं जायगोट डेवलप होता है, zygote develop into embryo and ovule develop into the seed. सीधे शब्दों में कहेंगे कि ओवरी जो है डेवलप होता है किसमें, फ्रूट में, और उसकी जो थिक वाल होती है उसको पेरिकार्प बोलते हैं। पेरिकार्प तीनों है, मेसोकार्प, एपिकार्प और एंडोकार्प, ठीक है ना। तो जाने दीजिए, पेरिकार्प फ्रूट की वॉल बनते हैं, फल की दीवार बनते हैं, ठीक है ना। That's why protective in function, ठीक है ना। After dispersal of seed germination under the favourable condition and give to the new plant. It's all about your reproduction in organism, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा एक बातें हैं जो बात करनी है। यहाँ पे देखिए एस का मतलब होता है बेटा ये सीड है और पी का मतलब पेरिकार्प होता है। तो ये पी के कंडीशन में आपको दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना, ये सब दिख रहा है ना, आप समझ जाओगे। अब क्या करना है, आपको समरी पूरा का पूरा पढ़ना है। मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ लेकिन आपको पॉज करके पढ़ना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे समरी फिर से पढ़ना है, ये समरी पूरा का पूरा पढ़ना है, आपको पूरा पढ़ना है। आप पॉज करिएगा वीडियो को, बिल्कुल समरी पढ़ना है, इसलिए मैं समरी को दिखा रहा हूँ। और ये एक्सरसाइज करनी है, ठीक है, एक्सरसाइज एकदम बिल्कुल करनी है। हाँ, थोड़ा सा मैं यहाँ पे हिंट्स कर देता हूँ क्या कि इसके कंडीशन में आपको आ, आ, मतलब प्लॉइडी लेवल की बात करते हैं तो प्लॉइडी में क्या कंडीशन था कि किसका प्लॉइडी है, डिप्लॉयड की बात करते हैं तो ये ओवरी कैसा डिप्लॉयड टू एन, एंथर कैसा डिप्लॉयड, एक कैसा हैप्लॉयड, पॉलन कैसा हैप्लॉयड, मेल गैमेट कैसा हैप्लॉयड, जायगोट कैसा डिप्लॉयड। तो इसके अलावा जैसे बात करें ग्रेन का, अनाज के दाने का, स्टेम का, जैसे बात करो लीफ का, ठीक है ना, जैसे बात करो फ्रूट का, जैसे बात करो आ, आ, ये सारे के सारे जो भी प्लांट बॉडी है सब के सब कैसा होता है टू एन, सब के सब कैसा होता है टू एन, मतलब डिप्लॉयड होता है। तो ये सब क्वेश्चन आसान है, डिफरेंस पूछेंगे, डिप्लॉयड एप्लॉयड क्या है, जायगोट जायगोस्पोर क्या है, जूस्पोर क्या है, ये सब के सब पूछेंगे। तो चलिए best of luck for the next chapter, thank you.